तुडेंट्स आज मैं जेई एडवांस 2013 वर्क एनरजी पावर टॉपिक का एक कॉम्प्रियंसन टाइप प्रॉब्लम आपको बताऊंगा इसके बाद इस प्रॉब्लम को मैं मौडिफाई करूँगा और उस मौडिफाईट प्रॉब्लम का जो लेवल है वो इसके करेंट प्रॉब्लम के लेवल से उपर हो जाएगा और उस प्रॉब्लम का सल्यूसन भी मैं आपको बताऊंगा तो आज हम लोग करेंगे दो प्राबलम एक जो 2013 में आई थी वर्क एनरजी पावर टापिक थी और फिर उसकी मॉडिफाइड प्राबलम को हम लोग करेंगे A small block of mass 1 kg यह एक small block है जिसका mass 1 kg है is released from rest at the top of a rough track यह एक रूफ ट्रैक है तर्फ ट्रैक है यह और इसके टॉप पर इस बन के जी के ब्लॉक को रिलीज किया गया है कि दैट्रैक इज है तर्फ लर आर्क ऑफ रेडियस 40ग वाइब तो यह जो ट्रैक है यह 40 मीटर रेडियस का एक सरकल है यह block जो है एक track के along slide करते हुए आता है और point q तक आता है जब वो point q तक आ जाता है तो and a frictional force is acting on it in the direction opposite to the instantaneous velocity तो किसी भी समय जब यह block slide करते हुए नीचे आ रहा होगा तो frictional force इसके ओपर act कर रही होगी जो कि इसकी velocity के opposite होगी अब friction के against कुछ नहीं कुछ work होगा और point q तक जब block यह पहुचता है तो friction के against जो work हुआ है वो दे रखा है ठीक है जी the work done in overcoming the friction up to point q is 150 joule तो यह block slide करके जब 30 degree angle घूमता है और point q पर पहुचता है तो यहां तक friction के against जो work हुआ है वो work 150 joule है अगर जी की value 10 meter per second square है if the value of g acceleration due to gravity is 10 meter per second square find the speed of the block when it reaches the point q जब वो block point q पर पहुचेगा तो उसका speed कितना होगा ठीक है हमारे पास 4 options है 5 meter per second फिर हमारे पास है 10 meter per second 10 root 3 meter per second और fourth option हमें दे रखा है option d 20 meters per second तो यह 4 option हमें दे रखे हैं हमें पर एक option बताना है इसके बाद the magnitude of the normal reaction that is acting on the block at point q is तो चार option है 7.5 newton b 8.6 newton c 11.5 newton and d 22.5 newton तो अब यह देखें आप लो यह block जब यहां ते यहां तक आएगा तो यह vertically कितना नीचे आएगा यह vertically नीचे आता है माल नीचे height h, height यह vertically नीचे आ गया अब इसका radius ते 40 meter यह angle 30 degree है और ध्यान देने की बात है कि यह angle 90 degree है तो sine 30 degree को आप क्या कह सकते है perpendicular upon hypotenuse sine 30 degree is h by 40 meter equal to half therefore जितनी height h यह नीचे आया है block यह 20 meter है अब जब यह block 20 meter नीचे आएगा तो इस block के ऊपर gravity का कितना वर्क होगा gravity का वर्क होगा MGH तो मास है 1 kg gravity है 10 meter per second square और height जितना यह नीचे आया है वह 20 meter है तो 1 kg x 10 meter per second square x 20 meter यह हो जाएगा 200 Joule फ्रिस्टन की अगेंस जो वर्क है वह 150 Joule है यानि कि फ्रिस्टन ने जो वर्क किया है वह नेगेटिव वर्क किया है और कितना वर्क किया है माइनस 150 Joule तो जो नेट वर्क डन है नेट वर्क डन हो जाएगा 200 Joule माइनस 150 Joule that will be 50 Joule तो इस ब्लॉक के ओपर जो पूर्सिज लग रही है नॉर्मल रियक्शन तो कोई वर्क करेगा नहीं फ्रिस्टन और ग्रैविटी का जो नेट वर्क है वो 50 Joule का है अब वर्क इनरजी थियोरम क्या कहता है कि किसी भी पार्टिकल पे जो नेट वर्क डन होता है वही उसकी काइनेटिक इनरजी के चेंज के बराबर होता है वर्क صकर्ण देल्टा के, यह वर्क इंर्जी थेयोरम, तो यह जो 50 जूल का इसमे वर्क हुआ है, यह ब्लॉक की काइनेटिक इनर्जी में कनवर्ट हो जाएगा, और हम यह कहते हैं कि पॉइंट कूपर ब्लॉक की काइनेटिक इनर्जी 50 जूल के बराबर होगी, the speed of the block when it reaches the point Q is 10 meter per second and the correct option is option B तो अब ध्यान से देखिए जब यह block point Q पर आता है तब इसकी velocity हो जाती है V यह circular motion कर रहा है और circular motion में तो normal acceleration होता है उसका value V square by R होता है V की value 10 meter पर सेकंड आचकी है radius 40 meter given है तो normal acceleration कितना हो जाएगा V square by R और V square by R हो जाएगा 10 into 10 by 40 तो 2.5 meter per second square तो इसका जो normal acceleration होगा वो 2.5 meter per second square होगा directed towards the center center की तरफ होगा इसके बाद जब यह point Q पर आ गया है तो इस पर लगने वाली forces क्या है इस पर दो forces लग रही है एक तो normal reaction जो की सेंटर की तरफ है circle के और दूसरा इसका weight 10 newton अब ध्यान देखिए यह angle 30 degree है तो यह वाला angle 60 degree होगा और वेट का एंगिल जो radial direction के साथ होगा वो 60 degree होगा तो हम weight 10 newton को tangential direction बेख component ले सकते है 10 sin 60 degree इसकी यहाँ पर हमको ज़़वत नहीं है और दूसरा normal component है weight का 10 cos 60 degree cos 60 degree होता है हाफ तो 10 cos 60 degree कितना हो गया 5 newton तो इस particle पर आप ध्यान से देखें center की तरफ दो ही force act कर रही है एक तो है normal reaction और दूसरा weight का component जो की है 5 newton तो center की तरफ net force कितनी हो जाएगी center की तरफ net force हो जाएगी normal reaction n-5 n-5 और यह हो जाएका mass into acceleration mass है 1 kg और acceleration है V square by R और V square by R की value कितनी है 2.5 meter per second square तो n-5 की value हो जाएगी 1 into V square by R अब 1 into V square by R 1 into 2.5 तो normal reaction को आप solve कर ले 7.5 newton आ जाएगा तो इसका correct answer हो जाएगा option A 7.5 newton तो अब इस J advance के problem को हम लोग modify करेंगे और modified problem को भी हम लोग solve करेंगे तो देखिए मैंने modification क्या किया है वो मैं आपको पताता हूं माल लेते हैं कि यह जो circular track है यह भी एक block है जिसका एक surface जो है वो circular है या एक circle का one by fourth part है और यह जो circular track है यह rough है one kg का particle इसके top पे है और यह जो wedge है जिसका एक surface circular है इसका mass भी one kg है और यह wedge है कि smooth surface के उपर रखी हुई है तो जब यह particle इसके slide करते हुए नीचे आएगा तो इस particle के normal reaction की वजह से यह wedge भी left direction में slide करेगी तो अब इसमें change क्या हो गया है यह wedge भी one kg की है और यह one kg की wedge slide कर सकती है कि smooth ground के ऊपर बाकी सारे perimeter वही है जो पहले दिये हुए थे अब मेरा सवाल यह है कि जब यह particle slide करते करते वेज के respect में 30 degree angle कर जाता है उस तमये पर मान लेते हैं वेज की velocity v1 है इस particle की velocity v2 है वेज का particle पे normal reaction n है और ground का वेज पे normal reaction n1 है तो मैं आपके पूछना चाहता कितनी है particle की speed ground frame में v2 कितना है normal reaction कितना है n और normal reaction of the ground वेज की ओपर कितना है यह आपको बताना है यह चालों चीजे मैं पूछना चाहता हूँ तो अब यहां पर देखिए यह particle slide करते करते point q पे आ गया है और यह angle 30 degree है अब particle के normal reaction की वज़े से इस वेज ने भी कुछ velocity attain कर ली है और वह वेलास्टी मैंने माली है horizontal direction में है वीवन और इस तवे particle की वेलास्टी ग्राउंड फ्रेम में वीटू हो गई है वीटू जो वेलास्टी है यह इस radius के perpendicular नहीं है यह बात ध्यान रखनी है अब wedge के frame में अगर हम देखते हैं यानि कि 1 kg वाले circular track के frame में अगर हम देखते हैं तो इस particle का circular motion होगा और उस circular motion की जो tangential velocity है वो वी हमने माली है अब वी क्या है velocity of particle in the frame of wedge क्योंकि जो circular track है उसके frame में अभी भी 1 kg के particle का जो motion है वो circular है एक formula आप जानते है velocity of particle 2 with respect to particle 1 is velocity of particle 2 minus velocity of 1 यह relative motion का formula है तो velocity of particle 2 को आप क्या कह सकते है velocity of particle 1 यह velocity of wedge 1 plus velocity of 2 with respect to 1 यानि कि इस particle की circular track के frame में जो relative velocity V है उसमें अगर हम circular track की velocity V1 का vector सम कर दें तो फिर इस particle की ground frame में जो velocity V2 है वो हमको मिल जाएगी वही हम लोग करेंगे कैसे करेंगे देखिए इस particle की जो velocity है track के frame में वो V है अब ध्यान से देखिए यह angle है 60 degree यह angle हो जाएगा 30 degree तो इस particle की जो horizontal velocity होगी वो होगी V sin 30 इट विल बी V by 2 और इसकी जो vertically downward velocity होगी वो होगी V cos 30 कितना हो जाएगा that will be V root 3 by 2 तो यह जो particle है जो की wedge के frame में या circular track के frame में circular motion कर रहा है इसकी tangential velocity है V और उस velocity V के एक horizontal component है V sin 30 V by 2 और एक vertically downward component है V cos 30 V root 3 by 2 तो यह V1 हम इसमें add कर दें तो फिर यह इसका जो resultant है वो particle 2 की net velocity देजेगा तो particle 2 की net velocity क्या हो जाएगी ground frame में ground frame में particle 2 की velocity हो जाएगी horizontal direction में V by 2 minus V1 क्योंकि यह V1 V by 2 के opposite है और downward direction में यह velocity होगी V root 3 by 2 फिर जो 1 kg का particle है इसके पास तो केवल एकी velocity है वो है V1 तो यह हमने particle 1 की velocity लिख दिए V1 और particle 2 की जो velocity है V2 ground frame में यह इन दोनों velocity इसका vector sum होगी तो ध्यान से देखिए इस particle plus wedge का जो system है इसका momentum horizontal direction में पहले कितना था जीरो था तो क्योंकि यह एक smooth track पर move कर रहा है horizontal direction में कोई net force नहीं है track plus particle के system पर तो इसका momentum horizontal direction में अभी भी क्या होगा अभी इसका momentum है वो रहेगा जीरो रहेगा अब पहले momentum जीरो था बाद में particle का momentum कितना है particle का momentum है वन केजी इंटू वी बाई टू माइनस वी वन और इस track का momentum opposite direction में है तो माइनस वन इंटू वी वन और यह सम अभी भी जीरो ही रहेगा यह equation क्या बन जाएगी यह बन जाएगी वी बाई टू माइनस टू वी वन इस जीरो और इसने आपको मिल जाएगा वी का value कितना है पूर वी वन तो जो इसकी relative velocity थी वी ट्रैक के फ्रेम में तो वी का value हमने प्रूव कर दिया है इस फोर वी वन तो भी कितना है बच्चों फोर वी वन है तो अब वी बाई टू माइनस वी वन हो जाएगा टू वी वन माइनस वी वन तो दैट विल भी वी वन इसका मतलब क्या हो गया कि पार्ड किल टू की velocity का जो horizontal component है वो वी वन ही है और वी रूट थ्री बाई टू यह हो जाएगा फोर वी वन इंटू रूट थ्री बाई टू तो पार पार्ड किल टू की velocity का जो vertically downward component है वो हो जाएगा टू रूट थ्री वी वन तो यह पार्ड किल टू की velocity का horizontal component आ गया वी वन और पार्ड किल टू की velocity का vertically downward component कितना आ गया टू रूट थ्री वी वन अब देखिए कब ध्यान देखिए पार्ड किल टू की net velocity क्या हो जाएगी पार्ड किल टू की net velocity V2 square will be V1 square plus 2 root 3 V1 square तो V2 का square हो जाएगा V1 square plus 12 V1 square that will be 13 V1 square ठीक है जी तो V2 का value आ जाएगा कितना इट विल बी root 13 into V1 अब यह बात तो clear है कि अभी भी gravity ने जो वर्क किया होगा वह 200 joule का ही किया होगा कि friction ने जो वर्क किया होगा वह अभी निगेटिव ही किया होगा उसकी value अभी मान लेते हैं कि 150 joule है क्योंकि मैंने problem में ऐसा कह दिया था कि बाकी सारे parameter सेम रहे तो जब बाकी सारे parameter सेम रहे तो अभी भी हम ऐसा अजमसन लेके चल रहे हैं कि friction के अगेंट जो वर्क है वह अभी भी 150 joule है friction के अगेंट वर्क को अभी ही भी हमने मान लिया है वह कितना है 150 joule यानि कि friction का निगेंट वर्क ऐसा हम मान ले रहे हैं ऐसा जमसन हम ले रहे हैं कि वह 150 joule है कि तो अब यह कितने convert हो जाएगा यह kinetic energy में convert हो जाएगा दोनों पार्डिकल्स वेज और पार्डिकल की तो अब वेज की kinetic energy क्या है half into 1 into v1 square और पार्डिकल की क्या है half into 2 into v2 square ठीक है जी तो अब 50 is equal to v1 square by 2 plus अच्छा यह वाला मांस भी वन ही है 13 v1 square by 2 so that will be 7 v1 square तो v1 की जो value आएगी यह आजाएगी तो v1 square की value आजाएगी 50 by 7 और v1 की value आजाएगी square root of 50 by 7 यह हो जाएगा 5 into root 2 by 7 meter पर second तो v1 का value आगया 5 into root 2 by 7 meter पर second और v2 का value क्या होगा तो v2 का value जैसा कि हम देख चुके यह रूट 13 into v1 है तो v2 का value हो जाएगा 5 into root 13 into root 2 by 7 meter पर second तो v1 और v2 की value जाएगी है अब जब यह particle slide करके आ रहा है और जब यह 30 डिग्री के अंगिल पर आ गया है तो इस वेज का acceleration कितना है माल लेते हैं horizontal direction में उसकी value A0 है यह horizontal acceleration आएगा कहां से इस particle का normal reaction जो wedge पे लग रहा है उसके horizontal component की वज़े से ही आएगा क्यों क्योंकि इस track का weight तो जो 10 newton है वो vertically downwards है जो ground का normal reaction n1 है वो upwards है तो अपवर्वर्ट वर्टिकल forces की विज़े से horizontal में तो acceleration आएगा नहीं केवल जो इस particle का normal reaction track पे लग रहा है उसी का horizontal component जो है एन कॉस 30 यह एन कॉस 30 डिगरी ही इस track को horizontal direction में acceleration दे सकता है तो एन कॉस 30 डिगरी एन कॉस 30 कितना हो जाएगा रूट 3 by 2 N अब रूट 3 by 2 N is mass into acceleration तो रूट 3 by 2 N is 1 into A0 यह बात आ जाएगी इसके बाद अगर हम लोग इस track के frame में particle का free body diagram बनाए तो track के frame में particle कैसा motion perform कर रहा है यह तो आप जानते ही हो कि इसका जो motion है वो circular है और इसके फोर्सेज क्या है इसका weight 10 Newton normal reaction track का N और साथी साथ इसके ओपर भी लगेगी pseudo force वो इधर की तरफ लगेगी 1 into A0 अब यह बात ध्यान देने वाली है कि यह angle 30 degree है और यह जो angle है यह 60 degree है तो हम लोग क्या कर सकते हैं हम लोग इस 10 Newton की force के और 1 A0 की जो pseudo force है इसके component ले सकते है अब उसमें क्या होगा और बात हो रही है track के frame में ठीक है तो अब देखें फोर्सेज क्या हो जाएंगी इसके ओपर नॉर्मल रियक्टन तो रहे गा ही यह फोर्स ऐसे आ जाएगी 10 कॉस्टी डिग्री तो इट इस 5 फिर वन ए नॉट कॉस्ट थर्टी तो वन ए नॉट कॉस्ट थर्टी बने नॉट की वैल्यू कितनी है वन ए नॉट की वैल्यू है यह रूट 3 by 2N तो रूट 3 by 2N multiplied by root 3 by 2 that is 3N by 4 तो यह जो स्ट्यूडो फोर्स लग रही थी इसका जो नॉर्मल के लॉंग कंपोनेंट है वो कितना है 3N by 4 है और इसका टेंजेंसियल कंपोनेंट क्या होगा इसका टेंजेंसियल कंपोनेंट होगा 1A0 930 तो यह जो 1A0 930 है इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी रूट 3N by 4 और इस वेट का जो कंपोनेंट होगा टेंजेंसियल डिरेक्टन में टैन साइन सिस्टी तो टैन साइन सिस्टी की वैल्यू हो जाएगी फाइफ रूट 3 तो अब ध्यानते देखिए इस पार्डिकिल के ऊपर इस ट्रैक्ट के फ्रेम में जो फोर्टेज एक्ट कर रही है तो नॉर्बल डिरेक्टन में सिंटर की तरफ दो फोर्टेजें एन प्लस 3 एन बाइ 4 और अबे फ्रॉम सिंटर एक ही फोर्टेज फाइफ न्यूटन की और टेंजेंसियल डिरेक्टन में दो फोर्टेज इस तो वेट का टेंजेंसियल कंपोनेंट 5 रूट 3 प्लंस रूट 3 एंबाइंट 4 और इस पे जो नॉर्मल एक्सेलरेशन लगेगा वो होगा V स्क्वार बाई आर तो अब नॉर्मल एक्सेलरेशन की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेते हैं तो अब नॉर्मल एक्सेलरेशन वी स्क्वार बाई आर कितना होगा तो वी स्क्वार बाई आर की वैल्यू वी की वैल्यू हम लोगों निकाली थी वी की वैल्यू कितनी आई थी वी की वैल्यू आई थी 4V1 याद करें वी का वैल्यू कितना आया था 4V1 हम लोगों निकाला था तो वी का वैल्यू 4 इन्टू 5 इन्टू 5 इन्टू रूट 2 बाई 7 तो वी की वैल्यू आ जाएगी 20 रूट 2 बाई 7 मीटर पर सेकेंड तो नॉर्मल एक्सलरेशन कितना हो जाएगा वी स्पैर बाई आर तो 20 इन्टू 20 इन्टू बाई 7 अपॉन आर और र की वैल्यू कितनी है 40 तो 20 से 40 कट जाएगा यहां पर 2 बचेगा 2 से 2 कट जाएगा तो नॉर्मल एक्सलरेशन की जो वैल्यू आ रही है वो 20 बाई 7 मीटर पर सेकेंड डिस्पायर आ रही है तो अगर आप कल्कुलेट करेंगे वी स्पैर बाई आर तो ट्रैक के फ्रेम में जो नॉर्मल एक्सलरेशन है उसकी वैल्यू 20 बाई 7 मीटर पर सेकेंड डिस्पायर है अब सेंटर की तरफ नेट फॉर्स कितनी होगी तो न्यूटन स्टेकंड लगाने जा रहे हैं नेट फॉर्स इच मास इंटु एक्पलरेशन तो सेंटर की तरफ नेट फॉर्स क्या है जारें प्लस एप दीज़ बाई फॉर्स और वेट के नॉर्मल कंपोनेंट को माइनश करेंगे इस निफ एक्पल टूमा इंटु एक्पलरेशन और गोहाँ थेट फेंटी बाई तो देखिए 7 इन बाई 4 इच फिटी फ़िस फाइब बाई प्लस वेंटी बाई 7 जैट जैटि 55 by 7 तो एन की वैल्यू आ जाएगी 55 इंटो 4 बाइ 7 इंटो 7 और देट विल बी 220 बाइ 49 न्यूटन तो जो नॉर्मल रियक्शन आया है कर्कुलर ट्रैक और पार्टिकल के बीच में वह कितना है 220 बाइ 49 न्यूटन के बराबर है तो नॉर्मल रियक्शन आ गया अब हमको ग्राउंड का नॉर्मल रियक्शन सर्कुलर ट्रैक के उपर कैलकुलेट करना है इसके लिए हम सर्कुलर ट्रैक का फ्री बाडी डियाग्राम बना लेंगे ग्राउंड के फ्रेम में तो इस तर क्या Forcige Act कर रही है देखते हैं कि इस तरफ पूर्से जैक्स कर रही है ग्राउंड का नॉर्मल रियक्शन एन वन इसका वेट नीचे टी तरफ 10 नूटन और नॉर्मल रियक्शन पार्टिकल का एंड एंड की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं तो ट्वेंटी वाई 49 है अब यह एंगिल थर्टी डिग्री है तो नॉर्मल रियक्शन का होर्जोंटल कंपोनेंट है एंड कॉस्ट थर्टी डिग्री जो कि इस वेज को होर्जोंटल डारेक्शन में एक्सलरेशन एनॉट देने के काम में आएगा और इसका एक डाउनवर्ड कंपोनेंट है एंड साइन थर्टी डिग्री जो कि है एन वाई टू अब ध्यान से देखिए कि वर्टिकल डारेक्शन में वेज का कोई एक्सलरेशन नहीं है तो वेज पे नेट पॉर्स भी क्या होगी जीरो तो क्योंकि वर्टिकल डारेक्शन में वेज का कोई एक्सलरेशन नहीं है वेज पे नेट पॉर्स जिरो होनी चाहिए तो हम यह कह सकते हैं कि एन वन इजी को टू टू टैन प्लस एन बाइट तो एन वन इस टैन प्लस 220 बाइ 49 इंटो हाफ तो एन प्लस 110 बाइ 49 प्लस 110 बाइ 49 और इसको अगर आप सिंप्लिफाई कर दें तो ग्राउंड का नॉर्मल रियक्शन तो ट्रेक्ट पर आएगा तो यह प्रावलम हम लोगों ने सॉल्व कर ली है इसमें हमने यह जरूर लिया है कि जब यह पार्डिकल स्लाइड करता है सर्क्लर ट्रेक्ट के ऊपर तो फ्रिस्टन गाजो वर्कड़न है उसकी वैल्यू में चेंज नहीं आता है वैसे तो चेंज आएगा लेकिन हमने यह पर यह जूम कर लिया है कि फ्रिस्टन का जो वर्क है नेगेटिव वह अभी भी माइनस फिटी जूल रहा है इस अजमसन के साथ इस प्रावलम को हम लोगों ने सॉल्व किया है वैसे भी अगर हम फ्रिस्टन के वर्क को कल्कुलेट करने का सोचे तो इस वेरी डिफिकल्ट इस अजमसन ले लिया गया है कि जो फ्रिस्टन का वर्क है वह वन फिस्टी जूल ही रहा और उस अजमसन के साथ इस प्रावलम को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है डियर स्टुडेंट्स आपके लिए लेकर आया है जेई मेंस और एडवांस के लिए क्रैस कोर्स जो की ऑफलाइन मॉड में भी अवेलेबिल है कानपुर में ताती तात ऑनलाइन मॉड में भी ये कोर्स अवेलेबिल है हमारे कोर्सेश के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं www.iitranker.com आप इमेल पर भी क्वेरी कर सकते हैं हमारा इमेल एडरेस है iitrankersinfo at the rate gmail.com साथी साथ WhatsApp या Telegram पर भी आप हमसे कॉंटेक्स कर सकते हैं हमारा WhatsApp या Telegram नंबर है 945253-8829 थैंक यू